तो सबसे पहला जो सवाल है आ, क्या होता है ना, जब हम कभी अपने धर्म की बात करें तो ज़्यादा लोग ऐसे कुछ नहीं बोलते, लेकिन हम जब कभी दूसरे धर्म की बात कर देते हैं ना तो वहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जो सवाल उठाने लगते हैं।
जी। हम्म।
तो लास्ट हमारी पिछली जो हमने वीडियो की थी उसमें एक आपने चीज़ कही थी कि जो अल्लाह को ना माने वो काफिर है, लेकिन लोगों का ये कहना है कि आप जो बता रहे वो अधूरी जानकारी है, फैक्ट्स को गलत तरीके से आपने पेश किया है।
हम्म।
कुछ लोगों का ये भी कहना है कि यदि quran में ऐसा लिखा होता तो भारत में मुगल करीब 800 साल रहे तो इतने दिनों में एक भी हिंदू जिंदा नहीं होते। इस चीज पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, आपने कहा कि ये अधूरी जानकारी है कि जो अल्लाह को ना माने वो, हाँ, जो लोगों का कहना है, किसी का भी, किसी का भी हो सकता है, कमेंट आते होंगे।
हाँ, ये लोगों का कहना है,
हो, हाँ, ये अधूरी, मैंने तो अधूरी जानकारी नहीं दी थी, पर ये जो सवाल आपने किया ये मुझे अधूरा लग रहा है, क्योंकि केवल जो अल्लाह को ना माने वो काफिर नहीं है। जो अल्लाह को ना माने, जो quran को ना माने, जो मोहम्मद साहब को ना माने, और जो अल्लाह के अतिरिक्त दूसरे किसी व्यक्ति विशेष की इबादत करे, जो मोहम्मद साहब के अतिरिक्त किसी और को पैगंबर माने, वो काफिर है। ये है पूरी जानकारी। जो अल्लाह को माने, जो मोहम्मद साहब को माने, जो quran को माने, और जो मूर्ति पूजा ना करे, बुत परस्ती ना करे, वो पक्का मुसलमान है। अब आप कहेंगे कि जो अल्लाह को मानेगा, जो quran को मानेगा, जो मोहम्मद साहब को मानेगा, तो वो तो हो ही गया मुसलमान, उसमें बुत परस्ती कहाँ से आ गई? नहीं, बहुत से ऐसे मुसलमान भी हैं जो अल्लाह को मानते हुए, मोहम्मद साहब को मानते हुए, quran को मानते हुए भी बुत परस्ती करते हैं, मूर्ति की पूजा करते हैं। आप कहें कैसे करते हैं? कब्र को पूजते हैं। islam में कब्र पूजा हराम है। islam में किसी भी व्यक्ति को दफना करके उसकी पक्की कब्र बना करके उस पर चादर चढ़ा करके उसकी इबादत करना हराम है, बिल्कुल।
ये quran के हिसाब से।
लेकिन ये कब्जाधारी लोग quran को नहीं मानते हुए ये चीजें भी करते हैं ताकि हम लैंड जिहाद कर सकें, ताकि हम जमीनों को कब्जा सकें।